Everyone, my name is Ramashray Rai, welcome at MMC। तो गाइज आज के इस लेक्चर में मैं मोस्ट 25 onewordsubstitution को डिस्कस करूंगा। चलिए तो देखिए ये हमारा प्रैक्टिस सेट 4 है, देखते हैं। क्वेश्चन है a person who is always dissatisfied, कोई ऐसा व्यक्ति जो हमेशा असंतुष्ट रहे। बहुत सारे लोग होते हैं ना, हमेशा रोते रहते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं आधी जिंदगी बिता देते हैं कुछ न करते हुए, और आधी जिंदगी बिता देते हैं उसके बारे में बात करते हुए, तो उसे बोलते हैं माल कंटेंट। क्या बोलते हैं उसे? माल कंटेंट बोलते हैं। देखिए डेफिनेशन भी है, a person who is dissatisfied or disgusted, उसे माल कंटेंट कहते हैं। वह व्यक्ति जो असंतुष्ट रहता है, जो व्यक्ति खुश नहीं रहता है, उसे हम माल कंटेंट कहते हैं। क्लियर है? ओके। अब नेक्स्ट है question, a person who enters without any invitation, वह व्यक्ति जो बिना किसी इनविटेशन को एंटर करता है, उसे हिंदी में हम लोग घुसपैठिया कहते हैं, english में इंट्रूडर कहते हैं। क्या कहते हैं? इंट्रूडर कहते हैं, घुसपैठिया कहते हैं। वह व्यक्ति जो बिना, जैसे कुछ डॉग्स वगैरह भी इंट्रूड कर जाते हैं, कुछ डॉग्स वगैरह जो होते हैं वो इंट्रूड कर जाते हैं, ठीक है, ओके। तो this is a what is intruder. Intruder मतलब घुसपैठिया होता है, इनफिल्ट्रेटर भी होता है। देखिए, someone who intrudes on the privacy or property of another without permission, a person who trespass. देखिए ट्रेसपास भी बहुत महत्वपूर्ण वर्ड है, ये भी होता है। इंट्रूडर सेंटेंस इन english, घुसपैठिया, the intruder fired at least one more shot at the guard then fled. ठीक है, इंट्रूडर ने एक शॉट किया और फिर वो रन अवे कर गया, भाग गया। A person who has beautiful handwriting, वह व्यक्ति जिसकी हैंड राइटिंग बहुत सुंदर हो, तो उसे बोलते हैं कैलीग्राफिस्ट। कैलीग्राफिस्ट जो होता है, कैली का मतलब होता है ब्यूटीफुल होता है, सुंदर होता है, बेहतर होता है, और ग्राफिस्ट आप जानते ही हैं ग्राफिंग करना। समवन स्किल्ड इन पेनमैनशिप, वह व्यक्ति जो मास्टर ऑफ पेन हो, जिसकी हैंड राइटिंग बहुत ही ब्यूटीफुल हो, बहुत ही सुंदर हो। देख सकते हैं, mistakes are always forgivable if one has courage to admit. हमेशा गलतियों को क्षमा किया जा सकता है, बशर्ते किसी व्यक्ति के अंदर इतनी ताकत हो गलती मान लेना। आप जानते हैं गलती मान लेना भी बहुत ही ताकतवर इंसान की बात होती है। कमजोर दिल वाला व्यक्ति ना गलती एक्सेप्ट ही नहीं करता है, उससे लगता है मैं एक्सेप्ट कर लूंगा तो कमजोर हो जाऊंगा, लोग मेरा नाजायज फायदा उठाने लगे। नहीं, आप अच्छे दिलों के, अच्छे दिलों में अपना महान जगह बना लेते हैं। कहते हैं ना कि, आ, जो a, a A pardon is the world to all. अगर आपने किसी को क्षमा कर दिया तो जान लीजिए आपने उसे सब कुछ दे दिया। यहां आपकी महानता को दर्शाता है। A person who is talkative, वह व्यक्ति जो बहुत बोलता है उसे हम लोग गैरुलस कहते हैं। A person who talks more, बहुत ज्यादा देख सकते हैं madam is very talkative, talkative, chatty, chat से बना है, गैरुलस, लॉक्यूसियस, वलुबल एंड गैसी। देखिए इतने वर्ड्स हैं, वर्ड के साथ आपकी सिनोनिम्स भी अच्छी होती चली जा रही है। मैंने पूरी कोशिश किया है कि कोई भी वर्ड छूटे ना और सारे वर्ड को वेल एक्सप्लेनेशन के साथ आपको मिले। अगला वर्ड है a person who is ready to believe things, वह व्यक्ति जो बहुत जल्दी विश्वास कर लेता है। ज्यादातर जहर खुराने के शिकार वही बनते हैं जो बहुत ही दिल के नेक होते हैं, हर किसी पे विश्वास कर लेते हैं, उसे बोलते हैं क्रेड्यूलस। क्रेड्यूलस माने होता है असविश्वासी, बहुत जल्दी विश्वास करने वाले को हम लोग क्रेड्यूलस कहते हैं। He is a credulous person, even specially I like credulous person. सन सहज विश्वासी, disposed to believe on little evidence, showing lack of judgment और एक्सपीरियंस। वह व्यक्ति ज्यादातर जो जजमेंट में थोड़ा कमजोर होता है। One who cuts precious stones, वह व्यक्ति जो है ना जैसे कि बहुत महत्वपूर्ण, जैसे अंगूठियों के जो पत्थर काटता हो और बहुत हीरे जवाहरात जैसे स्टोन्स को काटता हो, उसे लैपिडिस्ट कहते हैं। वह व्यक्ति जो पत्थर को काटने में एक्सपर्ट होता है। देखिए मैंने पूरी डेफिनेशन दे रखी है। A person whose business is to cut, polish, set or deal in है ना जेम्स स्टोन, जो महत्वपूर्ण पत्थर होते हैं, वह व्यक्ति जिसको उसको अच्छे ढंग से कट करता है, तराशता है, पॉलिश करता है, उसे कहते हैं। Of relating to gems stone of the work of lapidary, उसे लैपिडरी कहते हैं। बहुत सुंदर वर्ड है ये, ठीक है। अगला वर्ड है अ नंबर ऑफ शिप्स, बहुत ढेर सारी जहाजों के झुंड को क्या कहते हैं, उसे फ्लीट कहते हैं, है ना। ये आपका कलेक्टिव नाउन है। देखिए fleet, raft, ferry boat, ferry, passage, boat, flying bridge, बहुत सारे वर्ड होते हैं इसके, उसे हम लोग कहते हैं फ्लीट। जहाजी बेड़ों का समूह, बहुत सारे जहाज देख सकते हैं आप ना, बहुत सारे जहाज, क्योंकि समुद्र में एक नहीं कम से कम दो चार दस जहाजों को साथ छोड़ा जाता है, जिससे समुद्री लुटेरे आकर के उसको लूटे न, इसे बोलते हैं fleet. Something that can not be taken away, जो लिया न जा सके उसे बोलते हैं इनएलाइनेबल। एक एक वर्ड को अच्छे से पढ़ते जाइए, पूरे डेफिनेशन को लिखते जाइए, समझते जाइए, आपको हर चीज अच्छे से समझ में आ जाएगी। इनइविटेबल, इनडिस्पेंसिबल, इनएलाइनेबल, है ना, जो अलग किया ना जा सके, हस्तांतरित न किया जा सके, उसे इनएलाइनेबल कहते हैं। अगला वर्ड है to examine one's thought and feeling.
बहुत अच्छा वर्ड है आत्मदर्शन, है ना। See yourself, not presume God to scan, proper study of mankind is man. खुद को देखें, अगर आप हमेशा अपने को देखेंगे तो अपने को आप बेहतर बनाने लगेंगे। खुद को अपना आईना बना लीजिए, हम कितना सुंदर हैं तब दूसरे को कहेंगे कौन खराब है, हमारे में कितनी कमियां हैं तब हम किसी में कमियां ढूंढें। किसी में कमियां ढूंढने से पहले ये देखो कहीं मेरे अंदर तो नहीं है, अगर मेरे अंदर है तो फिर कमी ढूंढने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपके अंदर पहले कमी है, पहले आप उसे सुधारेंगे। उसे हम लोग बोलते हैं इंट्रोस्पेक्शन, और इसकी शुद्ध हिंदी होगी आत्मदर्शन। आत्मदर्शन होता है, इंट्रोस्पेक्शन होता है, है ना। See yourself, first try to find out your mistakes. देख सकते हैं आत्मदर्शन, देख रहे हैं ना। अगर आप शीशे में अपना चेहरा आप देखेंगे तो दूसरे के चेहरे के देखने की जरूरत ही ज्यादा नहीं पड़ेगी, है ना, है ना। इसे बोलते हैं इंट्रोस्पेक्शन, आत्मदर्शन। A short usually amusing story about some real person or event, तो इसे बोलते हैं एनेक्डोट बोलते हैं, है ना। एनेक-, एनेक्डोट बोलते हैं। एनेक्डोट मतलब होता है, आप देख लीजिए, उपाख्यान, एनेक्डोट, एपिसोड, लीजेंड, छोटी सी कहानी जो किसी व्यक्ति पर आधारित है उसे एनेक्डोट कहते हैं। स्मॉल स्टोरी होती है किसी व्यक्ति के बारे में ही, उसे उपाख्यान भी कहा जाता है। देख लीजिए, a short account of an incidents, किसी व्यक्ति के बारे में बहुत छोटी सी कहानी हो, उसकी छोटी सी लाइफ की घटना हो, उसी को एक्सप्लेनेशन कहते हैं। Woman who offers use of her body for sexual intercourses to one who will pay for this. आप जानते ही हैं रेड लाइट एरियाज होते हैं बहुत सारे शहरों में, तो वहाँ, अ, प्रोस्टिट्यूशन चलता है, आप जानते हैं। तो ये प्रोस्टिट्यूट होता है, ये वर्ड आपके onewordsubstitution में आया हुआ है, है ना। वो इसे english में देखिए डेफिनेशन बहुत सारे वर्ड हैं, कुछ वर्ड को तो देने में भी थोड़ा सा अटपटा लगता है, बट है तो देना पड़ता है, है ना। प्रोस्टिट्यूट बोलते हैं, हैरलॉट बोलते हैं, कर्टिसियन बोलते हैं, हेट्रिया बोलते हैं, ये सारे सिनोनिम्स वर्ड हैं। देख सकते हैं प्रोस्टिट्यूशन जो है ये बहुत पुराना कल्चर है, ओल्ड समय से चला आ रहा है और चलता रहेगा ये। Life history of a person written by another, जीवन की कहानी, जैसे मेरे जीवन की बा-, कहानी कोई दूसरा जब लिखता है तो उसे बायोग्राफी कहते हैं। और जब मैं अपनी लाइफ स्टाइल को खुद ही अपने बारे में लिखूंगा तो उसे हम लोग बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी। अगला क्वेश्चन ही है कि custom of having many wives, किसी की बहुत सारी पत्नियां हों उसे क्या कहते हैं, तो उसे बोलते हैं पॉलीगैमी। याद रखिएगा पॉली मीन्स होता है मेनी, मेनी होता है, और गैमोस माने होता है मैरिज। तो वह व्यक्ति जो कई मैरिज करता है उसे बोला जाता है पोलीगैमी बोला जाता है, पोलीगैमी बोला जाता है। पोली मतलब मेनी और गैमी माने होता है मैरिज। तो पोलीगैमी में कोई भी हो सकता है, एक पुरुष कई स्त्रियों से विवाह कर सकता है या एक स्त्री कई पुरुषों से विवाह कर सकती है। Having more than one spouse at a time, बहुविवाह प्रथा। जैसे भाई साहब ने दो शादी कर लिया, हो सकता है एक घर वालों ने कर दिया हो और एक इनकी कोई फ्रेंड रही हो, है ना। अब भाई अगर दोनों, दोनों की आपस में अच्छी पटती है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ऐसे आप तो समझ सकते हैं, बुद्धिमान है, ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है फिलहाल। अब आप देख सकते हैं एक भाई साहब ने चार शादियां किया है, ठीक है भैया। अब किसी की किसी से बन जाती है, किस, कोई किसी को कोई दिक्कत नहीं है, तो मुझे तो लगता है ऐसी स्थिति में हस्बैंड की सेवा कुछ ज़्यादा ही होती होगी, है कि नहीं? क्योंकि सब वहाँ कंपटीशन रहता होगा, कौन ज़्यादा सेवा किया, कौन ज़्यादा सेवा किया। इधर देखिए एक मैडम ने चार पतियों से शादी किया, तो आप देख सकते हैं। A person who does not believe in any religion, वह व्यक्ति जो किसी धर्म में विश्वास नहीं करता है, वो प्रकृति पूजक होता है, प्रकृति को ही भगवान मानता है, उसे बोलते हैं पैगन बोलते हैं, उसे पैगन बोलते हैं। Pagan beliefs and activities do not belong any of the main religion of the world and take nature and the belief in many goods, many gods as a basic. मतलब पैगन वो होते हैं जो किसी और धर्म में नहीं बल्कि वो प्रकृति को ही अपना देवता मानते हैं। देखिए इन लोगों ने प्रकृति को ही अपना देवता मान लिया है और उसी में एंजॉय कर रहे हैं। Nature is all and all, ठीक है। Nature never betrayed the heart whom it loves. प्रकृति जिससे प्रेम करती है उसको कभी धोखा नहीं देती है। लेकिन what man has done for man, इंसान ने इंसान के लिए क्या किया है सिवाय धोखा के। Bringing about gentle and painless death from an incurable disease. कोई व्यक्ति ऐसे बीमारी से जूझ रहा है, न जी पा रहा है न मर पा रहा है, उसे बोलते हैं यूथेनेसिया, इसे बोलते हैं इच्छा मृत्यु। आप प्रेसिडेंट, चीफ मिनिस्टर के पास लिख सकते हैं कि मैं, मैं मरना चाहता हूं, अब नहीं जीने के कंडीशन में हूं, तब आपको मृत्यु, इच्छा मृत्यु दान दिया जाता है, फिर आपको इंजेक्शन लगा के मौत के घाट उतार दिया जाता है। The act of killing someone painlessly, specially someone suffering from incurable illness. कोई व्यक्ति दर्द से रात दिन कड़ाह रहा है तो उसे मुक्ति देने के लिए वह खुद मुक्ति चाहता है, इस दर्द से छुटकारा पाना चाहता है, तो उसे यूथेनेसिया के अंतर्गत लाया जाता है। बहुत सारे देशों में यह है। A small enclosure for cattle, sheep, poultry. कोई एक ऐसा इंक्लोजर, एक घेरा हो जिसमें छोटे-छोटे जानवर रखे जाएं, उसे हम लोग पेन कहते हैं। तो पेन का दो मतलब होता है। पेन का मतलब देखिए कलम होता है जो यहाँ पर है, और पेन का मतलब देखिए घेरा है जिसके अंदर कुछ जानवर को रखे जाते हैं बनाकर। देखिए पत्थर से बना है ना, उसके अंदर जानवर रखे जाते हैं। To cause troops etc to spread out in readiness for battle.
युद्ध के समय चारों तरफ जब सेना को लगाई जाती है तो उसे डिप्लॉय कहते हैं, है ना। सारे सेना को डिप्लॉय कर दिया गया है, कहीं से भी दुश्मन आएगा, डिफ्यूज करना, है ना, प्रोट्रूड करना, अनफोल्ड करना, एक्सपेंड करना, स्टेट, डिप्लॉय, ये सारे इसके डेफिनेशन है, मीनिंग है। One who forcibly seize control of bus or an aircraft, आप जानते हैं हाईजैक होता है जब कुछ बदमाश लोग किसी प्लेन को, किसी कार को, किसी बस को अपने कब्जे में ले लेते हैं। घटना आप देख सकते हैं, बहुत सारे आतंकवादी पूरा प्लेन ही कब्जे में कर लेते हैं और डिमांड करते हैं कि भाई हमें दो चार हमारे जो आतंकवादी पकड़े गए हैं उनको छुड़ा छोड़ दीजिए आप। और आप देख लें तो फिर उनकी तबीयत सही भी की जाती है। जब कौन आते हैं, कमांडोज आते हैं, तो कमांडोज ऑपरेशन में उनकी भी कायदे से ऑपरेशन कर दी जाती है जब ज़्यादा नहीं मानते हैं तब। ये हमारे सब ब्लैक कैट कमांडोज हैं जो इनकी तबीयत सही करने के लिए पर्याप्त व्यवस्था देते हैं, ठीक है। The act of killing one's wife, कोई अपनी पत्नी को मार देता है तो उसे क्या कहते हैं, एक्सोरिसाइड कहते हैं, एक्सोरिसाइड कहते हैं। बहुत सारे, a husband who murders his wife, the murder of a wife by her husband। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे लोग होते हैं, पूरी दुनिया घूमते हैं, टहलते हैं, बहुत छोटी-छोटी बातों पर पत्नी की हत्या कर देते हैं। तो आप देखिए एक समय होता है समुद्र किनारे घूमने टहलने जाएंगे, फिर गोली से मार देंगे, मर जाएगा, फिर उसकी पूरी प्रॉपर्टी हथिया करके और फिर दूसरे के साथ भी ऐसे करते हैं। दुनिया में तरह-तरह के लोग हैं। Music sung or played at night below a person's window, ये जानते हैं, ये सेरेनेड होता है जब कोई प्रेमी अपनी प्रेमिका के लिए कोई छोटा सा गाना गाता है, खास करके उसकी खिड़की के सामने, है ना, कि केवल वही सुने। जैसे बहुत सारे लोग कि अगर किसी की प्रेमिका घर के सामने रहती हो, थोड़ा दूर पे रहती हो, तो गाना तेज बजाते हैं, वो अपने लिए नहीं, वो गाना उसके लिए बजाते हैं, है ना। तो आप समझदार हैं। अब देखिए पूरा डेफिनेशन मैंने दे रखा है। If one person serenades another, they sing or play a piece of music for them. Traditionally men did this outside the window of the women they loved. Clear तो हो ही गया होगा। पहले लोग ऐसा किया करते थे, जैसे गाना नहीं, मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद सा टुकड़ा रहता है, है ना, ऐसा ही कुछ गाना है, मुझे पूरा याद नहीं है, बट ऐसे ही समझ लीजिए आप, ठीक। तो देखिए अब यहाँ पे कोई लड़की बैठी है खिड़की के पास और उसका प्रेमी उधर से गुजर रहा है, एक छोटा सा गाना घात गा दिया, अब ये लड़की समझ गई और फिर लड़का समझ गया, एक बेहतरीन जॉय करता हुआ वो निकल गया, ठीक है। तो गवर्नमेंट बाय द नोबल्स को क्या कहा जाता है, उसे अरिस्टोक्रेसी कहा जाता है। जो धनी लोग होते हैं उनका गवर्नमेंट होता है, उसे अरिस्टोक्रेसी कहते हैं। जो धनी लोग उसे अरिस्टोक्रेट कहते हैं। उच्च वर्ग, प्रधान वर्ग, अभिजात। अब देख रहे हैं सब रिच लोग हैं, ऐसे लोगों का शासन है, लगता ही नहीं कहीं कई बार देख करके ये इंसान है, लगता है भगवान ने इन्हें देवता के रूप में भेजा है धरती पर, है ना। इनके पहनावा, उनके कपड़े लत्ते, इनके बॉडी स्ट्रक्चर, है ना, ये बाकी के सब आप समझदार हैं। Anything written in a letter after it signed, कोई ऐसा लेटर उसके बाद जब साइन किया जाता है उसे हम लोग बोलते हैं पोस्ट स्क्रिप्ट बोलते हैं।
Anything written in a letter after it is signed, कोई चीज लेटर में लिखा गया हो और उसको क्या किया गया हो, साइन किया गया हो, उपलेख पश्चलेख। Strong and subtle dislike between two person, जब दोनों व्यक्तियों में बहुत बुरी तरह से घृणा होती है उसे हम लोग जानते हैं क्या कहते हैं, एंटीपैथी कहते हैं। कहते हैं ना आजकल मेरी उनके साथ एंटीपैथी है। एंटीपैथी का the object of feeling of intense aversion, something to be avoided. Antipathy, strong dislike, disgust, deep seated, deep seated feeling of aversion, hostility. पूरा डेफिनेशन ही है, रोक के लिख लीजिए, कभी नहीं वर्ड भूलेंगे। A person who has no money to pay off his debt, वह व्यक्ति जिसके पास पैसा न हो, कंगाल हो गया है, उसे इंसॉल्वेंट कहते हैं, बैंकरप्ट कहते हैं। Insolvent, someone who has insufficient assets or money to cover their debts. किसी के पास पैसा नहीं है तो अपने डेट को कैसे पूरा करेगा, कर्ज को। An entertainer who performs difficult physical actions, तो आप जानते हैं जो एक्रोबैट होते हैं, नट होते हैं, सर्कस वगैरह में काम करते हैं, ऐसे ऐसे काम करते हैं जिसे देख करके बड़ा ही अटपटा लगता है कि हे भगवान ये कैसे इतने सारे एक्शंस को कर लेते हैं। तो गाइज आज के इस लेक्चर में मैंने मोस्ट 25 इंपॉर्टेंट onewordsubstitution को डिस्कस किया। सो गाइज कुछ अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा वीडियो, नहीं अच्छा लगता है डिसलाइक करिएगा। One more request, please if you are new, please subscribe the channel and press the bell icon so you'll be notified with all latest videos. One more request guys, so please and please send this link to your friends near, dear and sweetheart one. And at last, do not forget to send your valuable feedback. According to your feedback, I'll be working. So thanks for joining with me. Good day all and take care all.